गूड मॉर्णिंग चिल्डरेन इस वीडियो में आज हम पढ़ेंगे क्लासिक्स विज्ञान से चप्टर 4 जिसका सिर्षक है वस्तूओं के श्रमूव बनाना इस वीडियो में सबसे पहले पार्ट का सरांज जानेंगे उसके बाद कुछ परिच्छप्योगी प्रश्णों के उतर जानेंगे ये सीबेशी पार्ट करम पर अधारीत है जो NCRT बुक से लिया गया है बच्चो इस पार्ट में हम वस्तू के श्रमूव को बनाने के बारे में जानेंगे वस्तू के श्रमूव बनाना हर वस्तू एक यानिक बदादों से बनी होती है एक वस्तू कई परकार के बदादों से बन सकती है कोई वस्तू प्रकृती या संसलेशित हो शकती है पदार्थ में द्रव मान होता है और यह स्थान लेता है पदार्थों को कई लच्छनों के अधार पर वर्गी कृत किया जा सकता है जैसे भोतिक अवस्ता के अधार पर पदार्थों के तिन परकार होते हैं ठोस, द्रव और कैस यहाँ पर हम ठोस दरव कैस के बारे में जानेंगे ठोस किसे कहते हैं? जिस परदार्थ के आकार और आयतन निश्चित होते हैं उसे ठोस कहते हैं उधारन पत्थर, लकड़ी, प्लास्टिक, नमत, इस्टी, बर्फ, कांच, इत्यादी दरव किसे कहते हैं? तो जिस परदार्थ का आयतन निश्चित होता है लेकिन अकार अनिश्चित होता है उसे हम दरव कहते हैं दरव का अकार बढ़तन के अकार का हो जाता है एक्जामपल है पानी, तेल, दूद, इत्यादी गैस किसे कहते हैं? तो जिस पदार्थ के आयतन और अकार दोनों अनिस्चित होते हैं उसे गैस कहते हैं इक्जामपल है आक्सीजन, नाइट्रोजन, कारवन, डायकसाइड, धुआ इत्यादी दिखावट के अधार पर पदार्थों के प्रकार अलग-अलग पदार्थ दिखने में अलग-अलग लगते हैं किसी भी पदार्थ की दिखावट उसके रंग, कठोर्ता, गठन, चमक, इत्यादी पर निर्वर करती है दिखावड के अधार पर पदार्थों को निम्लकित प्रकारों में पाटा जा सकता है कठोर या कोमल किसे कहते हैं तो कुछ पदार्थ कठोर होते हैं तो कुछ मुलायम होते हैं कठोर पदार्थ जिस पदार्थ को असानी से संप्रित नहीं किया जा सकता हो जिस पर असाने से खंच नहीं लग सकती हो उसे कठोर पदार्थ कहते हैं एक्जामपल है हीरा, पत्थर, लकडी, इस्प्यात, इत्यादी हीरा अब तक का ग्यात प्रकृतिक पदार्थों में सिर्वाधिक कठोर पदार्थ है कोमल किसे कहते हैं तो जिस पदार्थ को असाने से संप्रित किया जा सकता हो और जिस पर असाने से खंच लग सकती हो उसे हम कोमल पदार्थ कहते हैं एक्जामपल है चौक, रुई, रबर, इत्यादी यहां हम जानेंगे विले या आविले के बारे में विले किसे कहते हैं जो पतर्थ असानी से पानी में घुल जाते हैं उन्हें जल में विले या घुलन सील कहते हैं उधारण है चीनी नमक फिटकीरी इत्यादी चुकि जल को सर भौमिक विलायक माना जाता है इसलिए विलेता की परिभासा में जल का उप्योग किया जाता है और विले किशे कहते हैं तो जो पदार्थ पाने में नहीं घुल पाते हैं उन्हें जल में और विले या और गुलनशील कहते हैं एक्जाम्पल है रेत, मिट्टी, चौक, चावल, इत्यादी पारदर्शी किशे कहते हैं तो जिस परदार्थ से परकास असाने से गुजर जाता है उसे हम पारदर्शी कहते हैं पारदर्शी परदार्थ के आर पारशा आप साथ देखा जा सकता है एक्जाम्पल है काच, पानी, हवा, प्लास्टिक की पतली सीट, इत्यादी औपारदर्शी किसे कहते हैं, तो जिस पड़ात से प्रकास नहीं गुजरता उसे औपारदर्शी कहते हैं औपारदर्शी परदार्ट के आपर नहीं देखा जा सकता है, example युझाफल लकडी लोहा अब परिभार्षी किशे कहते हैं तो कुछ परदातों से प्रकास आशंग की रूप से गुसरता है ऐसे परदात के आर पर धुंदला दिखाई पड़ता है ऐसे परदात को परभार्षी कहते हैं इक्जाम्पल ने ट्रेशिंग पेपर पतला परदा इत्यादी धातों किसे कहते हैं जो पड़ार्थ कठोर होता है उस्मा और विदुत का सुचालक होता है और जिसमें देटी यानि चमक होती उसे धातों कहते हैं उदारन लुवाता मर्शोना चान्दी आदी अधातों किसे कहते हैं तो जो पड़ार्थ भंगुर होता है उस्मा और विदुत का कुचालक होता है और जिसमें देटी यानि चमक नहीं होती है उसे अधातों कहते हैं एक्जाम्पल है लकड़ी कोईला प्लास्टिक इत्यादी इस चेप्टर से पहला प्रशन है लकड़ी से बनाई जा सकने वाली पांच बस्तू के नामी किए तो इसका इंसर है लकड़ी से बनाई जा सकने वाली पांच बस्तू है खिड़की धर्वाजा कूर्शी मेज बैट इत्यादी है शेकंड प्रशन है निम्नीखित में से चमकदार पदार्थों का चैन कीजा ich काच की प्याली, प्लेस्टीक का खिलोना, श्चील की चमच, सूती, कमीज तो इसका इंसर ये चमकदार पदार्थ, काच की पैली श्चील का चमच फौर प्रश्ण है नीचे दीगे कथन सत्त है अथवा अशत्त इसका उलेखी जिए तो का है पत्थर पारदर्शी होता है जब की काच अपारदर्शी होता है तो इसका एंसर है अशत्त खा है नोटबुक में देयुती होती है जबकि रबड इरेजर में नहीं होती है तो ये भी अशत है मतलब गलत है गाहे चाक जल में विलीन हो जाता है ये भी अशत है गाहे लकड़ी का टुकड़ा जल पर तैरता है ये अशत है अंगा है चिनी जल में विलिन नहीं होती है यह अशत है चाहे तेल जल के साथ मिस्रनिय हो है यह भी अशत है चाहे बालू याने रेत जल में निशांदित हो जाता है तो यह सत है जल है सिरका जल में विलिन हो जाता है तो इसका अंसर है यह सत है प्रेश्ण फाइब है नीचे कुछ वस्तुए और पदार्थों के नाम दिये गए हैं जल बास्केट वॉल चीनी शंट्रा ग्लोब शेब और मिट्टी का घाड़ा इनको इस प्रकार शमुहित यह इसे कह है का गोल अकृती तता अनाकृतियां इसका अंसर है गोल अकृती बास्केट वॉल शंट्रा ग्लोब और मिट्टी का घाड़ा अनाकृतियां है जल शेब चीनी खाद कौन है यह आखाद कौन है तिसका इंसर है खाद है चीनी शंत्रा शेव जल आखाद है मतलब खाद है जो खाने वाला शमान आखाद है नहीं खाने वाला शमान तो बास्केट बॉल गलोब मिट्टी का घड़ा जल में तैरने वाली जिस वस्तु को आप जानते हैं उनके सुची बनाईए जात किजिए और देखिए कि क्या हुए तेल अथ्व मिट्टी के तेल पर तैरती हैं जिसका इंसर लकड़ी कर्ग इस्टाइरोफॉर्म आदि वस्त्विय जल में तैरती हैं जल के अलावा ये शब पलंग मेज बच्चा अलमारे जिसका इंसर बच्चा जो कि सजी है जबकि और शारी वस्त्विय निव जीव है घुलाब चमेली नाव गेंदा कमल्त इसका इंसर नाव सबसे लग है यातायत का एक सादन है और अंसर भी फूल है गाह है ऐलमूनियम आईरन तांबा चांडी इसका इंसर रेत यह अधातु है और शबी धातु है घाह, चीनी, नमक, रेत, कॉपर, शल्फेट तो इसका इंसर रेत यह पानी में विले है और शबी का पानी में विले हो जाता है एट प्रश्ण है धातू किसे कहते हैं तो इसका इंसर जो पदात कठोर और चमकीले होते हैं तता ताप अत्वा विदुत चालक होते हैं उसे धातू कहते हैं नाइन प्रेशन है विले किसे कहते हैं तो इसका एंसर जो पदार्थ जल में पुर्णतव विलीन हो जाए उसे विले कहते हैं जिसे चीनी नमक 10 प्रेश्ण है और विले किसे कहते हैं तो इसका एंसर है जो पदार्थ जल में मिस्टित नहीं हो पाता है उसे और विले कहते हैं जिसे बालू लकडी के बुरादे हैं 11 प्रेश्ण है पारदर्शीक पदार्थ किसे कहते हैं इस कैंसर जिन पदातों से होकर वस्तु को देखा जा सकता है उन्हें पारदर्शी पदार्थ कहते हैं जैसे लकड़ी घता धातु इत्यादी थर्टिंग प्रश्न है परभासी पदार्थ किसे कहते हैं उसका एंसर जिन पदातों से होकर वस्तु को पश्ट रोप से नहीं देखा जा सकता है उसे परभासी पदार्थ कहते हैं